तो कसम खुदा की बोल रहा हूँ, अगर आपके पास इमरात आईडी है तो आपके लिए इतना इम्पोर्टेंट खबर है कि आप अगर इसे नहीं आप अपने जीवन में लागू करोगे तो बीस हज़ार दिरहम तक जुर्माना है। इसलिए वीडियो पूरा देखना। दो बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है, दोनों अपडेट के ऊपर आपसे बात करने वाला हूँ। दो तीन मिनट का वीडियो है, लास्ट तक ज़रूर देखना ताकि आपको पूरी जानकारी मिले। तो पहले शॉर्ट वीडियो की बात कर लेता हूँ। आपने देखा अचानक एक जो मच्छी मार्केट के अंदर दुबई का शेख जाते हैं और वहाँ का जितना सर सफाई या जो दुकानदार लोग स्टॉल लगाते हैं, मच्छी वगैरह बिक्री करते हैं, सारा चीज़ को खुद से निगरानी कर रहे हैं। तो ऐसे राजा का दोस्तों बिग सलूट है। इनके लिए दो शब्द नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना। विदाउट सिक्योरिटी, कोई पुलिस वाला आगे पीछे नहीं, ना कोई गाड़ी, जस्ट ऐसे ही दो चार दोस्त के साथ वहाँ पे जाते हैं और सारे चीज़ देखते हैं कि वहाँ पे अच्छे तरीके से सही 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 सलामत सब चीज़ चल रहा है कि नहीं। क्योंकि थोड़ा दिन पहले एक सुपर मार्केट का भी तस्वीर वायरल हुआ था, वहाँ भी अचानक दुबई शेख पहुँच जाते हैं और सारे चीज़ खुद से निगरानी करते हैं। इसलिए आज दुबई इस मुकाम पे है क्योंकि सुरक्षा के मामले में दुनिया का सबसे सेफेस्ट कंट्री है, आज बना हुआ है, टूरिज़्म का सबसे बड़ा हब है। तो इसलिए दोस्तों आज दुबई इस मुकाम पे है। बाकी हमारे देश में भी इस तरह का चीज़ हो जाए तो हमारा इंडिया भी कहाँ से कहाँ पहुँच जाएगा। I hope हमारे नेता भी इस तरह का चीज़ कदम उठाए। पहला। दूसरा जो अपडेट है वो बहुत बड़ी अपडेट है। अगर आपके पास इमरात आईडी है तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट खबर है, क्योंकि जो यूएई गवर्नमेंट ने नया अपडेट जारी करके बताया, पहले तो आपको स्क्रीनशॉट पर लगा कर दिखा रहा हूँ, नहीं तो बहुत सारे लोगों के दिमाग में बैठ जाता है कि ये फेक न्यूज़ है, झूठ न्यूज़ है, इसलिए हम प्रूफ के तौर पर आपको लगा के दिखा रहा हूँ। ये गल्फ़ न्यूज़ में भी आया है, खलीफ टाइम्स में भी आया है। तो पहले आप ये देखें। तो जैसा कि आप पढ़ सकते हो, देख सकते हो, ये जो खलीफ टाइम्स की तस्वीर है, बीस हज़ार दिरहम तक आप समझ सकते हो, बीस हज़ार दिरहम मतलब इंडियन मनी पाँच से छः लाख रुपए तक हो जाता है समथिंग, ठीक है। तो आप ये बिल्कुल मिस्टेक ना करना, क्योंकि गवर्नमेंट ने नया अपडेट जारी करके आप लोगों के लिए बताया है। जो भी वहाँ पे काम करते हैं या वहाँ के निवासी है, सबके पास इमरात आईडी होता है, ठीक है। तो उसमें बताया गया है कि अगर आपका इमरात आईडी एक्सपायर हो जाता है, यानी आपका जो इमरात आईडी है उसका डेट एक्सपायर हो जाता है, तो उस बीच में यानी 30 दिन से पहले अगर आपका जो इमरात आईडी वो रिन्यूअल नहीं करते हैं तो उस पर भारी जुर्माना लगेगा। दूसरा है कि आपका अगर मान लिए इमरात आईडी खो जाता है, भुला जाता है, टूट जाता है, फट जाता है, तो आपको इमीडिएटली आईपीसी के वेबसाइट पर बताना है। अगर आपको पता नहीं कि आईपीसी की वेबसाइट क्या है तो जगह जगह पे टाइपिंग सेंटर बना हुआ है, आप वहां जाकर अपना समस्या बता सकते हो या फिर अपनी कंपनी में इंफॉर्मेशन दे सकते हो एचआर टीम को, फिर वो लोग आपको बताएंगे कि करना क्या है। क्योंकि इसमें बताया गया है कि अगर आप एक महीना के बाद इसका बारे में बताओगे तो डेली का लगभग आपको बीस दिरहम जुर्माना लगेगा। तो एक्सपायर हो जाए या फिर खो जाए, भुला जाए इमरात आईडी, तो आपको एक महीने के अंदर ही आपको इसका इन्फॉर्मेशन देना है, नहीं तो जो मिनिमम जो फ़ाइन है वो 20 दिरहम डेली से स्टार्ट है, मैक्सिमम जैसा बताया बीस हज़ार दिरहम तक ये जुर्माना लगाया जा सकता है। तो इस बात का लाजिम ख्याल रखें। कुछ कन्फ्यूजन है, कुछ सवाल है, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें, क्योंकि गवर्नमेंट ने नया अपडेट जारी करके बताया था। मैं सोचा अपने वर्कर भाई के साथ ये वीडियो शेयर करूं ताकि आप लोग सतर्क रहें, सावधान रहें। मिलता हूं नए अपडेट के साथ, नई जानकारी के साथ। जब तक जय हिंद।